ओम शांति।
मीठी सी प्यारी सी ब्रह्मा बाप की जीवन कहानी सबको सुनानी। Brahma Baba कैसा है वो सबके सामने है। चाहे कोई के मैंने Brahma Baba को नहीं देखा, आप अनुभव की आंख से ब्रह्मा बाप को देख सकते हो, है ना। जैसे कोई किसी से परिचित होता है, मान लो कोई दोस्त किसी को बनाता है, तो कुछ चीजें वो खुद ही एज्यूम कर लेता है कि मेरा दोस्त ऐसा ही है। अगर किसी दोस्त की एक क्वालिटी नजर आती है तो उसमें सौ क्वालिटीज वो आत्मा खुद ही देख लेती है, और फिर जब प्रैक्टिकल बात आती है तो सच में उसमें वो क्वालिटीज होती हैं। तो आपके सामने तो Brahma Baba का जीवन व्यक्त करने वाली दादियां, बड़े बड़े महारथी सब ने आपके सामने बताया है जिन्होंने Brahma Baba के साथ जीवन बिताया है। तो ये तो आप अपने अनुभव की आंख से देख सकते हो कि Brahma Baba कैसे थे। इसलिए शिव बाबा भी Brahma Baba के जीवन की कहानी सुनाते हैं, आपको बताते हैं कि आपके Brahma Baba कैसे थे। तो कोई भी ऐसे जब छोटे-छोटे इंसिडेंट्स होते थे उस समय, तो दादियां, मम्मा उन सब चीजों में वो गुण और विशेषताओं को बहुत कैच करते थे। मान लो एक है आम कर्म करना किसी के सामने, वो तो कर्म देखो Brahma Baba कर रहे थे, लेकिन वो जो कैचिंग पावर, देखना उस चीज में, महसूस करना, तो शिव बाबा भी बताते थे, मम्मा भी बताती थी, दादियां भी बताते थे कि देखो एक साधारण आत्मा अगर कोई होती तो वो इस तरह से सोचती, और Brahma Baba किस तरह से सोचते, ये देखो इसका रिजल्ट, जिसकी वजह से हम सभी सदा सफलता मूर्त रहे। माना हमने हर समय यज्ञ में सफलताएं देखी हैं, उसका आधार Brahma Baba का जीवन था, उनकी लगन, उनकी तपस्या, उनका जीवन के आधार से ही आज जो आप हम सभी जितने भी ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियां हैं, उनकी जो पालना हो रही है वो Brahma Baba के जीवन के आधार पर ही हो रही है। कोई ये सोचे कि मैंने बहुत बड़ा त्याग कर दिया है, पर उस त्याग का फल आपको Brahma Baba के जीवन के आधार से ही मिल रहा है, क्योंकि आपने भी तो ब्रह्मा बाप को ही देखा ना, उनके निश्चय के आधार पर आज दिन तक यज्ञ की पालना चले। तो यज्ञ किसी एक मनुष्य का नहीं है, ये डायरेक्ट भगवान का यज्ञ है जिसके आधार पर हमारी पालना होती है। तो ये बात की स्मृति रहना याद रखना कि हम किस तरह से पल रहे हैं। आज दिन तक यज्ञ में सफलता ही सफलता प्राप्त होती जाती है। माना छोटे से मकान से लेकर बड़े मकान तक, इतने सारे मकानों तक, ये सब किस आधार पर, किसी व्यक्ति विशेष की बुद्धि के आधार पर नहीं चला, ये डायरेक्ट Baba के आधार पर चला, उनकी तपस्या के आधार पर चला, जिसका फल आज दिन तक भी ब्राह्मण ले रहे हैं। हम फल देख रहे हैं, हमने कोई वो विशेष वो नहीं किया अभी कुछ भी, हम तो फल ही खा रहे हैं। एक बीज जो Brahma baba के जीवन का बोया गया, उसका ही इतना बड़ा विशाल वृक्ष हुआ है, जिसका फल आज दिन तक हम ब्रह्मा कुमार Brahmakumari पा रहे हैं। तो वो कदम जो Brahma baba ने अपने जीवन में उठाया, हमारे सामने वो एग्जाम्पल है। अगर हम उनके जीवन को देखकर अपने जीवन में परिवर्तन करेंगे तो ही ये सही मायने में स्नेही को दिया हुआ रिटर्न है। हम सभी कहते हैं कि हमारा Brahma baba से बहुत प्यार है, बहुत प्यार है, सभी महसूस करते हैं दिल से। मना अगर विदेशी भी आते हैं तो वो भी ये कहते हैं कि हमारा भी Brahma baba से बहुत प्यार है, क्योंकि ये प्यार बीज से होने के कारण सभी महसूस करते हैं। जितने भी बच्चे होते हैं वो सारे फूल महसूस करते हैं कि हमें वो स्नेह मिल रहा है। तो जब साकार में Brahma baba थे, अभी तो अव्यक्त स्वरूप में पालन दे रहे हैं, जब साकार में Brahma baba थे तो उनका जीवन क्या था, उनके संकल्प क्या थे, उनकी वाणी कैसी थी, उनकी वृत्ति कैसी थी, वो संबंध संपर्क में कैसे रहते थे, वो सारा एक्सप्लेनेशन डायरेक्ट शिव Baba ने भी बताया है और डायरेक्ट हमने दादियों के मुखारविंद से भी सुना है, महारथियों से सुना है। इन सब के आधार पर आप Brahma baba का जीवन देख सकते हो। 350 बच्चों को एक साथ रखना, उनकी पालना करना। अब 8 और 108 जो गायन है, वो 8 महारथी, वो 8 रतन जो Baba के बहुत समीप रहते थे। देखो समीप तो 350 भी थे, लेकिन 350 का जो समर्पण क्या उसके पास था जो Brahma baba के समर्पण के पास है? तो ये सारी चीजें हमें अपने जीवन में भी देखनी चाहिए। तो इसीलिए Brahma baba का जीवन हम सबके सामने है, एग्जाम्पल है। संकल्प कैसे होने चाहिए, आपकी वृत्ति कैसी होनी चाहिए, आपकी दृष्टि तो सबको पता है, बाप समान दृष्टि, और वृत्ति कैसी होनी चाहिए, बोल कैसे होने चाहिए, और संबंध संपर्क में चाहे बच्चों के संबंध संपर्क में आए, चाहे युवा के संबंध संपर्क में आए, चाहे वानप्रस्थी के संबंध संपर्क में आए, तो तीनों में Baba ने सबको समान स्नेह दिया है। बच्चा भी कहता Baba मेरे से ज्यादा प्यार करता, युवा भी कहता Baba तो मेरे साथ बैडमिंटन खेलता, और वृद्ध भी कहता कि Baba तो हमारा हम जीन्स है, तो हमारे से ज्यादा प्यार करता, क्योंकि वो समझते हैं हमारी बात।
कुमारियां कहती कि हमें Baba ज्यादा प्यार करता, क्योंकि कन्याएं सौ ब्राह्मणों से उत्तम है। माताएं कहती Baba ने हमें जगत माता बनने का टाइटल दिया है और हमें शिक्षाएं देता है, Baba हमसे ज्यादा प्यार करता। तो Baba एक एक से प्यार करता। और ये अनुभूति वही आत्मा करती है जो सही मायने में स्नेही से स्नेह करती है।
ओम शांति।